आज हम आपको पुणे में स्थित प्रसिद्ध Chatursinghi mandir के बारे में बताने जा रहे हैं। Chaturshrungi पश्चिम भारत में महाराष्ट्र राज्य के पुणे में एक पहाड़ी है। इस पहाड़ी की चोटी पर देवी Chatursinghi का प्रसिद्ध मंदिर है। इस मंदिर की मुख्य देवी सप्तशृंगी हैं, जो कि मां दुर्गा देवी का एक रूप है। इस मंदिर का पहला शब्द चतुर का मतलब चार होता है और इसीलिए Chaturshrungi का मतलब होता है कि चार चोटी वाला पर्वत। यहाँ का मंदिर बहुत ही बड़ा है और 90 फीट ऊंचा और 125 फीट चौड़ा है। यह मंदिर शक्ति और विश्वास का प्रतीक है। यह मंदिर सेनापति बापट रोड पर एक पहाड़ी पर स्थित है। Chaturshrungi देवी को अम्बरेश्वरी देवी भी कहा जाता है। ऐसा कहा जाता है कि देवी तक पहुंचने के लिए 170 सीढ़ियां चढ़कर जाना पड़ता है। यह महाराष्ट्र का बहुत ही प्राचीन मंदिर है और ऐसा कहा जाता है कि इस मंदिर का निर्माण मराठा साम्राज्य के सम्राट शिवाजी महाराज के समय में करवाया गया था। इस मंदिर की देखभाल करने का काम चतुर्श्रृंगी देवस्थान ट्रस्ट को सौंपा गया है। एक पौराणिक कथा के अनुसार एक दुर्लभ सेठ पीताम्बरदास महाजन नाम का बहुत ही अमीर व्यापारी था और वह सप्तशृंगी देवी का बड़ा भक्त था। वह हर साल चैत्र महीने में पूर्णिमा के दिन केवल देवी के दर्शन करने के लिए पुणे से वाणी तक आता था। लेकिन जब वह बूढ़ा हो गया तो उसे देवी के दर्शन करने में यात्रा के दौरान काफी तकलीफों का सामना करना पड़ता था और अब वो देवी के दर्शन के लिए नहीं जा पा रहा था। तब देवी सप्तशृंगी उन्हें सपने में दिखाई दी और उनसे कहा कि यदि आप मेरे पास नहीं आ सकते तो मैं खुद आपके पास आऊंगी। और तब पहाड़ के पास देवी की एक मूर्ति मिली जहां देवी ने सपने में उनसे आने के लिए कहा था। हिंदू त्योहार नवरात्रि के दौरान मंदिर में एक वार्षिक मेला आयोजित किया जाता है। नवरात्रि के दौरान मंदिर को सुंदर तरीके से सजाया जाता है। यदि आप पुणे आ रहे हैं तो इस मंदिर में जरूर आए और देवी मां का आशीर्वाद लें। उम्मीद है आपको इस वीडियो में दी गई जानकारी पसंद आई होगी। वीडियो देखने के लिए धन्यवाद।